Hello and welcome friends, आज के इस वीडियो में हम Google Sheet पर जानेंगे comments लगाना, कैसे हम comment लगा सकते हैं और साथी साथ जानेंगे कि valid email है या नहीं, इसको पता करने के लिए Google Sheet में एक बहुत ही शांदार formula है, उसके विवारे में जानेंगे तो चलिए start करते हैं, यहां से एक Google Sheet में ने open कर रखा है, आप इसको देख सकते हैं, यहां पर हमें क्या करना है, सबसे पहले तो comment लगाना है, तो जैसे माल देजी इस पर आप कोई comment लगाना चाहते हैं, ठीक है, जैसे माल जी इसको selection में लिया, right click किया, और इस पर लगाना ह सकते हैं, आप control, alt और m, अगर control, alt और m एक साथ दबाते हैं, तो यहां पर comment insert करने के लिए आ जाएगा, ठीक है, अब यहां पर comment क्या देना है, hey, the amount is less than 10,000, ठीक है, यह comment हमने दे दिया, तो यह comment तो हम बहुत ही असानिक साथ लगा सकते हैं, ठीक है, यह comment हमने दे दिया, अब यहां पर देख सकते हैं, यह comment है, तो यहां पर अगर आप आते हैं, यहां पर click करते हैं, ठीक है, यहां पर भी आप comment लगाएंगे, जैसे यहां पर आपने comment लगाया है, तो यह देख वल्टू का निशान लगाईए एक बहुत ही अच्छा formula इसमें is email तो आप is email formula यहाँ पर use करिए तो is email जैसे ही लगाएंगे आप is email तो यहाँ पर देखिए is email आ रहा है अब यहाँ पर आपको tap प्रेस कर देना है ताकि bracket automatically insert हो जाए अब यहाँ पर इसको selection में लीजिए ठीक ह और इस bracket को करिए close और enterprise कीजिए तो जैसा ही enterprise किया तो यहाँ क्या आ रहा है answer true answer आ ठीक है अब इसको drag करते हुए नीचे तक आ जाईए देखिए अगर true answer आएगा तो यानि की email सही है और अगर false answer आ रहा है तो यानि की email id गलत है तो यह देखिए यह वाली email id यहाँ पर दो formula का use कर सकते हो मैंने आपको यह भी सिखाया कि comment कैसे लगा सकते हैं ठीक है आगे की videos में और भी चीजे हम जानेंगे तब तक के लिए thank you for watching this video